हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे हरे बैंगन की खट्टी सब्जी। अगर आपको मेरी ये बैंगन की सब्जी की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ये हरे बैंगन लिए हैं और इन्हें अच्छे तरीके से धोकर और कपड़े से पोंछ लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको बीच में से कट करके इसमें चीरा लगा लेंगे, मतलब क्रॉस वाला, चार हिस्सों में हम इसमें चीरा लगा लेंगे। इसी तरीके से हम अपने सारे बैंगनों में चीरा लगाकर इन्हें अलग से रख देंगे। तो एक कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल लिया है, दो बड़े चम्मच। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम डाल देंगे इसमें जीरा और इसमें डालेंगे हम तेज पत्ता, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और दो हरी इलायची। और इन खड़े मसालों को हम हल्का हल्का भून लेंगे, बस कुछ सेकंड्स के लिए। इसमें डाल देंगे हम बारीक कटी हुई प्याज और प्याज को भी हम अपनी हल्की हल्की फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम अपनी प्याज जब हमारी फ्राई हो जाएगी, देखिए प्याज हमारी बिल्कुल फ्राई हो चुकी है, बस इससे ज़्यादा हमें इन्हें फ्राई नहीं करना है। और अब हम इसमें डालेंगे मसाले। हम मसाले तेल में ही डाल रहे हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और एक चम्मच धनिया पाउडर। हाँ, मसाले डालें तो हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर देंगे, क्योंकि तेज़ गैस के फ्लेम पर अगर हम मसाले डालेंगे तेल में तो मसाले हमारे जल जाएंगे। और इन्हें बस हल्का सा हम भून लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डालने से क्या होगा कि मसाले हमारे जलेंगे नहीं और ये अच्छे तरीके से भुन जाएंगे। देखिए इस तरीके से। और अब मैं इसको कवर करके रख दूंगी कुछ सेकंड्स के लिए कि इसमें एक बॉईल आ जाए। बस एक बॉईल आने तक ही हम इसे पकाएंगे। ये देखिए इसमें बॉईल आ चुका है और जो हमारे मसाले थे वे हमारे अच्छे तरीके से पक चुके हैं। देखिए अब हमारे जो बैंगन है जिसमें हमने चीरा लगा कर रखा हुआ था वो सारे बैंगन हम एक एक करके इस मसाले में डाल देंगे और इन्हें अच्छे तरीके से करेंगे मिक्स कि जो बैंगन है ये सारे मसाले को एब्जॉर्ब कर लें। देखिए इस तरीके से हम सारे बैंगनों को मसालों के साथ मिक्स कर देंगे और इसमें डाल देंगे हम एक बारीक कटा हुआ टमाटर और हींग नमक। नमक अपने टेस्ट के अनुसार डाल दीजिए और इन्हें भी अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे और गैस के फ्लेम को रखेंगे हम मीडियम, बिल्कुल लो नहीं करना और बिल्कुल हाई भी नहीं करना। और इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच सौंफ। सौंफ इस खट्टे बैंगन की सब्जी का टेस्ट दुगना कर देती है। और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च से आपको पता है कलर बहुत अच्छा होता है। और इसे खट्टा करने के लिए डाल देंगे इसमें आधा चम्मच अमचूर पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी अपने बैंगनों की बैंगन की सब्जी में खट्टा टेस्ट आ जाएगा। अभी देखिए सारे मसाले को हम अच्छे तरीके से फिर से मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे हम आधा कटोरी से भी थोड़ा कम पानी। इसे क्या, जब हम इसे पकाएंगे तो ये हमारी सब्जी कढ़ाई की तली में नहीं लगेगी और बैंगन हमारे अच्छे तरीके से पक जाएंगे। और अब हम इसे कवर कर देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। पाँच से सात मिनट हमारे हो चुके हैं और आप देखिए बैंगन हमारे बिल्कुल पक चुके हैं और ऑयल भी बैंगन से बिल्कुल अलग सेपरेट हो चुका है और बैंगन गल भी चुके हैं। और ये देखिए हरे बैंगन की खट्टी सब्जी हमारी बिल्कुल बनकर तैयार है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये हरे बैंगन की सब्जी बहुत टेस्टी बनती है। और इसे धनिए से कर देंगे गार्निश। धनिया ना हो तो आप कस्तूरी मेथी का भी यूज़ कर सकते हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।